तो आप देख सकते हैं बिशन गर्मी पड़ रही है और इस बिशन गर्मी में जहां लोगों का जीना मुहाल है तो वहीं आप देखिए एक बाबा जी आग के बीच बैट कर तपश्चा करते हुए आपको नजर आ जाएंगे चारों तरफ जो है आग का गोला बना रखा है और उस आग के गोले के बीच आप देख सकते हैं बाबा जी तपश्चा करते हुए आपको नजर आ जाएंगे खूला आस्मान है और खूले आस्मान से जहां बीचन गर में पड़ रही है तो वहीं चारों तरफ जो है आग का गोला बना कर बाबा जी तपश्चा करते हुए आपको नजर आ जाएंगे विशव शान्ती के लिए ये तपश्चा की जा रही है एक तालिस दिनों तक ये तपश्चा चलेगी और आप देख सकते हैं करनाल में महंत परलाद नातगिरी जी आप देखिए आग के गोलों के बीच बैठ कर जो है तपश्चा करते हैं हमारी आप सभी से अपील रहेगी इस वीडियो को आप शेयर करें तो बिलकुल आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ी खबर है अपने आप में बाबा जी आग के चारों तुरफ बीच में बैठे हैं और तपश्चा यहां पर करते हूं नजरा आ रहे हैं आप देख सकते हैं लोग भी यहां पर बाबा जी के तपश्या कर चुके हैं तो आप देख सकते हैं आस्मान से आग बरस रही और इस आग के बीच आप देखिए बाबा जी आपको तपश्या करते हुए नजर आ जाएंगी अपने आप में ये बहुत बड़ी खबर है देश में विशम में शांती के लिए आप देख सकते हैं बा आस्मान के बीच आप देखिए तपश्या करते हुए नजर आपको आ जाएंगे हाला कि आसा पहली बार नहीं हुआ कि बाबा जी इस बीचन गर्मी में तपश्या कर रहे हैं इससे पहले भी बाबा जी कई बार तपश्या कर चुके हैं और उनका मक्सद है विशम शांती औ बाबा जी और आप देख सकते हैं यहां पर आगे के पांच दुनी बनाई गही है और इनी दुनियों के बीच में बैठे हुए हैं बाबा जी और लगातार वो रोज दो गंटे तक इसी तरह से तप करते हैं हाला कि आपको बता दे कि 41 दिनों तक यह तप चलेगा और इसी तरह से लगातार सवा 12 बज़े से लेकर सवा 2 बज़े तक बाबा जी इसी तरह से आपको कप करते हुए नजर आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं बिशन गर्मी पड़ रही है और इस बिशन गर्मी में जहां लोगों का जीना मुहाल है तो वहीं आप देखिए एक बाबा जी आग के बीच बैट कर तपश्चा करते हुए आपको नजर आ जाएंगे पाचारों तरफ जो है आग का गोला बना रखा है और उस आग के गोले की बिच आप देख सकते हैं बाबा जी तपश्चा करते हुए आपको नजर आ जाएंगे खूला आस्मान है और खूले आस्मान से जहां बिशनगर में पड़ रही है तो वहीं चारो तरफ जो है आग का गोला बनाकर बाबा जी तपश्चा करते हुए आपको नजर आ जाएंगे विशव शांती के लिए ये तपश्चा की जा रही है 41 दिनों तक ये तपश्चा चलेगी और आप देख सकते हैं करनाल में महत परलाद नातगिरी जी आप देखिए आग के गोलों के बीच बैट कर जो है तपश्चा करते हैं हमारी आप सभी से पील रहेगी इस वीडियो को आप शेयर करें